क्या आप जानते हैं अरिजीत सिंह प्लेबैक सिंगर बनने से पहले क्या करते थे? आखिर किस वजह से अरिजीत सिंह को गिरफ्तार किया गया था? फिल्मों में सबसे ज्यादा गाना गाने का मौका इसे किसने दिया? सभी सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं। आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे सिंगर की जिन्होंने सफलता पाने के लिए बहुत संघर्ष किया, लेकिन जब उनके गाने लोगों तक पहुंचना शुरू हुए तो दुनिया भर में उनकी करोड़ों फैन फॉलोइंग हो गई। अरिजीत अब इतने बिजी सिंगर हैं कि आज की टाइम में बॉलीवुड में रिलीज होने वाली लगभग हर फिल्म में अरिजीत का गाना होता है और यह कहना गलत नहीं होगा कि वह आज के टाइम के बॉलीवुड के नंबर वन प्लेबैक सिंगर हैं। अरिजीत के पापा पंजाबी थे और उनकी मां बंगाली थी। अरिजीत के पापा जीवन बीमा निगम में काम किया करते थे। उनकी मां वैसे तो हाउसवाइफ थी, लेकिन वो साथ साथ तबला भी बजाया करती थी। उनकी नानी सभी क्लासिकल म्यूजिक के ट्रेन ट्रेनिंग सिंगर थे। शायद यही वजह रही कि अरिजीत को भी बचपन से ही सिंगिंग का बहुत शौक था। संगीत के प्रति लगाव और कड़ी मेहनत की वजह से अरिजीत को 10 साल की उम्र में भारतीय शास्त्रीय संगीत इंडियन क्लासिकल सिंगिंग में राज्य सरकार द्वारा स्कोर भी मिले। यह बात उनके पेरेंट्स के लिए बहुत ही गर्व की थी। जिस उम्र में बच्चे टीवी, मोबाइल या फिर खेलते हैं, उस एज में अरिजीत ने इतनी बड़ी अचीवमेंट हासिल कर ली थी। अरिजीत सिंह ने 18 साल की उम्र में फेम गुरुकुल नाम के रियलिटी शो में पार्टिसिपेट किया, लेकिन वह टॉप फाइव में पहुंचने से पहले ही वह शो से आउट हो गए। अरिजीत के साथ भी, क्योंकि इस शो के जज शंकर महादेवन को इनकी आवाज़ अच्छी लगी और उन्होंने आने वाले समय में अरिजीत के साथ काम करने का आश्वासन दिया और बाद में शंकर महादेवन ने अपने वादे के मुताबिक अरिजीत को high school musical two album के गाने अल्फा वन में गाने का मौका दिया। उन्होंने एक और रियलिटी शो दस के दस ले गए दिल में भाग लिया और जीत हासिल की। उन्होंने फ्रीलांस के लिए 2006 में मुंबई जाने का फैसला किया और शहर के लोखंडवाला इलाके में एक किराए के कमरे में रहने लगे। इसके बाद उन्होंने कई फेमस म्यूजिक प्रोड्यूसर्स जैसे कि प्रीतम चक्रवर्ती, विशाल शेखर के साथ एक म्यूजिक प्रोग्रामर के तौर पर काम किया। देखा जाए तो उन्होंने राह गलत चुनी थी, लेकिन उन्हें इसमें नुकसान नहीं बल्कि फायदा ही हुआ। अरिजीत ने कभी भी अपनी लाइफ में हिम्मत नहीं हारी। अरिजीत सिंह का बॉलीवुड बैकग्राउंड म्यूजिक का करियर साल 2011 में मर्डर टू मूवी के फिर मोहब्बत सॉन्ग से शुरू हुआ। आपको जानकर हैरानी होगी कि फिर मोहब्बत सॉन्ग 2009 में ही रिकॉर्ड कर लिया गया था, पर परफेक्ट मूवी न मिल पाने की वजह से यह सॉन्ग दो साल पेंडिंग में पड़ा रहा और जब 2011 में यह सॉन्ग रिलीज हुआ तो लोगों को यह गाना काफी पसंद आया। अरिजीत को फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट मेल सिंगर का अवार्ड तो मिला ही, साथ ही और भी बहुत से अवार्ड मिले।